Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो देखिए शाम का टाइम हो रहा है, करीबन मतलब पौने चार का टाइम हो रहा है। हम लोग निकल पड़े हैं आदित्य के स्कूल जा रहे हैं, क्योंकि आदित्य के स्कूल में ना मतलब प्रोग्राम वगैरह है, तो हम लोग वहीं जा रहे हैं। वहाँ पर हम लोग कम से कम एक से डेढ़ घंटा तक रुकेंगे, उसके बाद हम लोग वापस लौट आएँगे। तो देखिए हम लोग आ गए हैं, ये मतलब आदित्य के स्कूल का ना चर्च है, यहीं पर ना प्रोग्राम वगैरह है, तो हम लोग इंजॉय करेंगे। तब तक आप लोग वेट कीजिए, फिर मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी देर में। तो देखिए प्रोग्राम वगैरह ख़त्म तो नहीं हुआ, लेकिन बच्चे ना काफ़ी डिस्टर्ब कर रहे थे, तो मैं निकल पड़ी हूँ। और ये आने का टाइम का वीडियो है। आदित्य देखिए कैसे जा रहा है, और देखिए मैं बेबी को मतलब पैदल चला कर ले जा रही हूँ, क्योंकि बेबी को ना बहुत भागने का दौड़ने का बहुत शौक़ है। तो ये मेरे घर के पास वाला चर्च है, तो मैंने सोचा कि चलो बच्चे को ना थोड़ा यहीं पे दौड़ने देती हूँ, ये साइड में गाड़ी वगैरह नहीं आती है। तो मैंने कम से कम दस मिनट जो है बच्चे को है ना यहीं पे खेलने दिया, दौड़ने दिया। ये लोग बहुत मतलब उछल कूद किए यहाँ पर दोनों भाई बहन मिलकर। बेबी को ना ऐसा लगता है कि इसे ना बिल्कुल आज़ाद छोड़ दो तो ये पता नहीं इसका कहाँ कहाँ भागने का मन होता है, पता नहीं ये बहुत दौड़ती है, बहुत ज़्यादा दौड़ती है। तो मैंने सोचा कि चलो इसे यहीं पर कम से कम दस मिनट खेलने देते हैं। तो बेबी दोनों भाई बहन काफ़ी इंजॉय किए हैं। ये मेरे घर के पास वाला ही चर्च है, जो आपने मेरे पिछले वीडियो में भी देखा होगा। तो आ, स्कूल के प्रोग्राम वगैरह थे ना, तो मैं वहाँ की वीडियो ज़्यादा शूट नहीं कर पाती, क्योंकि शूट करना मुझे पता नहीं अलाउड है या नहीं है। मैं अभी पूछने नहीं जाती हूँ, बिकॉज़ मैं अभी नई नई हूँ, तो मैं इन सब मामले में पढ़ना नहीं चाहती हूँ। तो देखिए ये ना यीशु मसीह का चर्च है, वही चर्च है, अंदर देख लीजिए भगवान जी है, मतलब मसीहा है यीशु मसीह। और देखिए घर आने के बाद नहा धोआ लिए हम लोग। नहा धोआ कर ना यहाँ पर हस्बैंड भी आ चुके हैं, तो उन्होंने मतलब मिल्क लाए थे, तो मैंने एक पैकेट जो है हाफ लीटर उससे गर्म कर लिया, क्योंकि हम लोग ना अंडा पाव खाने वाले हैं और साथ में गर्म दूध पीने वाले, क्योंकि हम लोगों को काफ़ी तेज़ भूख लग गई है। और मतलब सर में भी थोड़ा दर्द हो रहा है, तो गरम गरम दूध पियेंगे और अंडा पाव खाएंगे ना तो थोड़ा मजाज जो है वो अच्छा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे ब्रेड को सेक रही हूँ दोनों साइड, हल्का हल्का सा सेक लेंगे, ज़्यादा कुरकुरा नहीं करना है हमें। तो आते टाइम मैंने हस्बैंड को फ़ोन करके बोल दिया था कि भाई बहुत ज़ोर की भूख लगी, कुछ खाने के लिए लेकर आइए आप। तो ये लेकर आए हैं अंडा पाव लेकर आए हैं, मतलब ब्रेड वगैरह। तो मैं इसे फटाफट से सेकूँगी और ऑमलेट बनाऊँगी और हम तीनों जो है खा लेंगे, नाश्ता कर लेंगे, मतलब शाम का नाश्ता कर लेंगे। और बेबी जो है अपना मतलब आई, नहाई धुआई और अपना मिल्क लेकर वो सो गई है, वो बिंदास सो गई, क्योंकि वो ना आज पूरा दिन सोई नहीं थी, तो वो सो गई है। और मुझे भी अच्छा टाइम मिल गया नाश्ता बनाने का। तो यहाँ पे मैंने तीन अंडे लिए, हम तीनों के लिए एक एक। तो मैं इसे ना अच्छी तरह फेंट कर एक बड़ा सा ऑमलेट बनाऊंगी, जो कि पूरा सिंपल ऑमलेट होगा।
हम लोग ना कभी कभी इस तरीके से ना बना लेते हैं क्योंकि हम लोगों को ना बहुत ही अच्छा लगता है अंडा पाव खाना, वो भी मतलब दूध के साथ। जो चाय पीते हैं उनको चाय के साथ ज़रूर अच्छा लगेगा। तो देखिए मैंने तीनों अंडों को ना नमक डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लिया है, तवा पे ऑयल डाल दिया है और इसे मैं अच्छी तरह फैला लूँगी। बड़ा सा ऑमलेट बनाने वाली हूँ। देखिए काफ़ी बड़ी बन चुकी है। तो इस पर ना मैं ब्लैक पेपर का पाउडर जो है वो हल्का हल्का छींटूँगी, उससे क्या होता है ना बहुत ही बढ़िया ऑमलेट में ना टेस्ट आता है। तो देख लीजिए मैं ब्लैक पेपर पाउडर छींट रही हूँ इस पर और थोड़ा सा ना मैं मिर्ची पाउडर भी छींटूँगी। बस इसमें और कुछ भी ऐड नहीं करना है। और यही वाला जो है गाइस खा के देखिए कितना अमेजिंग लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग एक बार ज़रूर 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 TRAI कीजिएगा और अगर अच्छा नहीं लगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और अच्छा लगे तो भी कमेंट कीजिएगा। तो देखिए मैंने ना मतलब एक साइड सेक लिया है और ऊपर के साइड जो थोड़ा सा कच्चा है ना उसमें ब्रेड को ऐसे चपका देंगे। और इसे जो मतलब साइड वाली बची हुई है ना ऑमलेट उसे मैं कट करके अलग निकाल लूँगी। उसे क्या हुआ ना बनाते बनाते मैं और आदित्य खा गए थे। तो देखिए इसे पलट लेंगे हम, मतलब ऊपर से भी ब्रेड लगा देंगे। और हमारी जो है अंडा पाव बिल्कुल मतलब अंडा ब्रेड रेडी है। गर्मा गर्म अब हस्बैंड के लिए चाय रख देते हैं क्योंकि वो तो चाय पियेंगे, हम लोग दूध पियेंगे। मैं और आदित्य मतलब एक एक कप दूध ले लेंगे और हस्बैंड के लिए चाय खोल रही है, देख लीजिए। फटाफट से चाय खोलेगी और हम लोग जो है गर्मा गर्म नाश्ता करेंगे शाम का। काफ़ी थक गई थी गाइस। हुआ ये कि मैं दोपहर के बाद ना काम करना स्टार्ट की, काम करते करते टाइम हो गया तो मैं निकल पड़ी थी। आदित्य के स्कूल के प्रोग्राम में मुझे जाना था हम लोगों को। तो देखिए दूध मैंने ले लिया है, चाय भी बन के रेडी है। अब हम कर रहे नाश्ता, आप लोग भी आइए एंजॉय कीजिए। मतलब bread Anda bread और दूध वाले दूध पियेंगे, चाय वाले चाय पियेंगे। Okay friends, bye, good night.